हेलो स्टूडेंट्स, मैं nikhil gupta स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग exercise 2.2 स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पीछे वाले वीडियो में हमने exercise 2.2 के सारे एग्जाम्पल्स कवर कर लिए थे और उसमें सीख लिया था कि कैसे हम लोग जीरोस और कोफिशिएंट्स को, पॉलिनोमियल के कोफिशिएंट्स को आपस में रिलेट कर सकते हैं, क्या उनमें रिलेशन होता है। तो हमने ये सीखा था कि भाई सम ऑफ जीरोस होते हैं माइनस का बी अपॉन ए और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होते हैं सी अपॉन ए। ये हमने दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले सीखे थे और उसको वेरीफाई भी करना सीखा था कि कैसे क्वेश्चंस में इसको वेरीफाई भी करना है। उसी तरह के क्वेश्चंस हैं जो हमने एग्जांपल्स में किए थे। देखो पहला क्वेश्चन है, find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relationship between the zeros and the coefficients. ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या करना है हमें, सबसे पहले तो हमारे को जीरोस ही फाइंड आउट करना है। तो जीरोस निकालने के लिए मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करनी पड़ेगी, जो आपने लास्ट लेक्चर में तो सीखा ही है, नाइन्थ क्लास में डिटेल में सीखा है। तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इस ये जो बीच में माइनस का टू एक्स दिख रहा है इसको ऐसे दो हिस्सों में ब्रेक कर लेते हैं कि ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर तो माइनस का टू ही आए, लेकिन मल्टीप्लाई करने पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है वन, तो वन इंटू ये जो माइनस एट है वो आए, तो वन इंटू माइनस एट मतलब माइनस एट आना चाहिए। तो ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर तो माइनस टू आए, मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट आए, ऐसा कब हो सकता है? फोर इंटू टू एट होता है, फोर इंटू टू एट होता है, और अगर फोर नेगेटिव ले लोगे, टू पॉजिटिव ले लोगे तो माइनस टू भी बचेगा। एक चीज यहां पर ध्यान देने की है कि x square plus four x minus two x minus eight अगर आपने कर दिया तो गलत हो जाएगा। यहां पर हालांकि प्लस फोर और माइनस टू मिलकर के माइनस एट हो रहे हैं मल्टीप्लाई में, तो four into minus two minus eight होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्लस फोर एक्स और माइनस का टू एक्स ले लिया तो प्लस का टू एक्स बचेगा, और यहां पर क्या है माइनस का टू एक्स, गड़बड़ हो जाएगी। तो यहां ये साइन थोड़े ध्यान देना है आपको। साइन कैसे ध्यान दोगे कि जो भी यहां लिखो इसको कैलकुलेट करके देखा करो कि प्लस फोर माइनस टू तो प्लस टू आएगा, हमें तो माइनस टू चाहिए, मतलब साइन की गड़बड़ हो रही है। तो साइन की गड़बड़ हो रही है तो वो सही कैसे हो सकती है, यहां अगर माइनस लगा दें, बड़ा नंबर अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव साइन आता है ना, तो फोर पे नेगेटिव लगा दो, इधर प्लस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो प्लस का टू एक्स इधर लिख लो, माइनस का फोर एक्स उधर लिख लो, बस लिखना इसको नेगेटिव है, इन दोनों को इधर उधर लिखने से फर्क नहीं पड़ेगा आंसर पे, आंसर सेम आएगा उससे। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना होता है, इन दोनों में से कॉमन, इन दोनों में से कॉमन, जो भी आ रहा हो, पहले में से x तो आएगा ही आएगा हमेशा ही, तो ये बचा x minus four. दूसरे वालों में से यहां प्लस साइन है तो प्लस साइन ही यहां आएगा, यहां नेगेटिव होता तो यहां भी नेगेटिव ही लेते अपन, अकॉर्डिंगली साइन कॉमन आते हैं। इन दोनों में से क्या कॉमन आएगा टू, ये बचेगा x minus four, तो यहां आ जाएगा अपने पास में x minus four, एक तो ये जो कॉमन है, उसके बाद x plus two. जब हम जीरोस की बात करेंगे तो जीरोस निकालने के लिए For zeros we have to equate zero. X plus two को भी जीरो के इक्वेट करना पड़ेगा। यहां पर x की वैल्यू फोर आ जाएगी, यहां पर x की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी। तो दो जीरोस हमारे को मिल गए। कौन कौन से? तो जीरोस कौन कौन से हो गए? जीरोस हमारे पास है plus four and minus two, ये दो जीरोस हैं अपने पास में, दो जीरोस आ गए। ठीक है, दो जीरोस हमने निकाल लिए बड़े आराम से, इजीली। अब क्या करना है, आपको वेरीफाई करने को भी बोला है, वेरीफाई करने को बोला है। क्या चीज वेरीफाई करनी है? वही जो सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का अपना फॉर्मूला होता है, मतलब माइनस का बी अपॉन ए के इक्वल आएगा वो, और प्रोडक्ट सी अपॉन ए के इक्वल आएगा। ये वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के लिए पहले सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस निकाल लो, जो आपने जीरोस निकाले हैं उनकी हेल्प से। तो यहां पर नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखोगे आप? आप लिखोगे sum of zeros. Sum of zeros आएगा फोर और माइनस टू का टू बन जाएगा। सिंपल, फोर और माइनस टू, टू हो जाता है। प्रोडक्ट लें तो product of zeros, product of zeros आएगा four into minus two which is equal to minus eight. Simple. अब वेरिफिकेशन शुरू। यहां तक एक काम किया हमने, हमने क्या किया, हमने जीरोस निकाल लिए जैसे उसने बोला था। उसके बाद हमने सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी निकाल लिया क्योंकि हमारे काम आएगा। अब हम लोग वेरिफिकेशन शुरू कर रहे हैं, तो वेरिफिकेशन आप हेडिंग डाल करके प्रॉपरली शुरू करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। और अपने पास में यहाँ पर पॉलिनोमियल कौन सा है, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का एट है। तो यहां से इस पॉलिनोमियल को देख करके ए कितना दिख रहा है आपको, ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, वो है वन, बी होता है एक्स का कोफिशिएंट, वो है माइनस टू। हमेशा साइन के साथ उठाना है, यहां साइन माइनस का है तो माइनस का आएगा यहां पर two. As it is same procedure C के लिए, ये कांस्टेंट टर्म विद साइन तो एट आएगा लेकिन माइनस का, साइन के साथ उठाना है, प्लस का हो तो प्लस का ले लो, माइनस का हो तो माइनस का ले लो, अकॉर्डिंगली लेना है। ठीक है, एबीसी आपके पास आ गए, कोफिशिएंट्स आ गए। आप चाहो तो लिख दो ये क्या चीज है, ये कोफिशिएंट्स हैं, कोफिशिएंट्स हैं ये। शॉर्ट में लिखना है तो केवल इतना लिख देते हैं कभी कभी इसको। ये कोफिशिएंट्स हमने निकाल लिए। अब कोफिशिएंट्स की हेल्प से वो जो फॉर्मूला है, क्या है formula, sum of zeros. Sum of zeros के लिए फॉर्मूला है माइनस बी अपॉन ए, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस के लिए फॉर्मूला है C upon A. Check कर लेते हैं भाई, इससे कुछ बात बन रही है क्या, सेम आंसर आ रहा है क्या, चेक तो करें। वही है वेरिफिकेशन, और क्या होता है। तो माइनस तो फॉर्मूले में है, बी, बी खुद माइनस का है, जैसा भी है वैसा लिख दो, ए वन है तो माइनस माइनस प्लस होकर के क्या आंसर आ गया टू। इधर भी टू आ रहा था, इधर भी टू आ रहा है, सम, इसका मतलब वेरीफाई हो गया। Next product of zeros, C upon A, C C C minus eight है, A A A A A one है, तो ये तो माइनस एट आ गया, और यहां भी माइनस एट था, यहां भी माइनस एट आ रहा है, इसका मतलब वेरीफाइड। तो वेरिफिकेशन ये हो गया। तो इस तरह से सारे क्वेश्चंस करने हैं। अब आप फंस कहां सकते हो भाई, ये वाला प्रोसेस तो सेम है, हर जगह सेम मिलेगा, सारे एग्जाम्पल्स सारे क्वेश्चन सब में सेम मिलेगा। फंसोगे तो ज्यादा से ज्यादा आप इसके जीरोस निकालने में फंस सकते हो। वो प्रोसीजर तीन तरह का होता है, मतलब तीन अलग अलग फॉर्मेट्स हैं। एक फॉर्मेट तो ये है जिसमें x भी है, सॉरी एक्स स्क्वायर भी है, x भी है और कांस्टेंट टर्म भी है। एक फॉर्मेट ये आएगा जैसे आगे, ये तो चलो एस में आ गया सेम फॉर्मेट, ये भी सेम फॉर्मेट है। एक फॉर्मेट ऐसा आएगा जिसमें कांस्टेंट टर्म ही नहीं है, तो ये दूसरा फॉर्मेट हो गया जिसमें कांस्टेंट टर्म नहीं है, तो अब इसमें कैसे फैक्टराइज करें और कैसे इसमें जीरोस निकालें। तीसरा फॉर्मेट आपके पास आएगा ये, जिसमें मिडिल टर्म नहीं है, जिसको स्प्लिट करके हम लोग आगे इसके फैक्टराइजेशन करते हैं, तो वो मिडिल टर्म ही नहीं है, टी नहीं है या एक्स नहीं है, तो फिर उस केस में क्या करें। तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। एक पॉसिबिलिटी तो है कि तीनों ही टर्म हो, तीनों ही टर्म मतलब मैं एक बार लिख के भी बता देता हूं आपको, एग्जैक्ट समझ में आ जाएगा। जैसे a x square plus b x plus c, ये फॉर्मेट होता है। तो एक फॉर्मेट तो ये है कि तीनों के तीनों ही हो। दूसरा फॉर्मेट क्या है कि a x square plus b x, केवल ये दो हो, तीसरा नहीं हो। तीसरा फॉर्मेट क्या है कि a x square plus c हो, बीच का बी एक्स ना हो। तो एक बार तो ये गायब कर सकते हैं, हो सकता है एक बार ये गायब कर दें, ये गायब नहीं कर सकते, ये गायब किए तो क्वाड्रेटिक नहीं रहेगा, x की पावर टू तो चाहिए, इसलिए ये गायब नहीं कर सकते। तो तीन अलग अलग फॉर्मेट्स आएंगे। ये तीन फॉर्मेट जो मैंने लिख दिए हैं, तीनों चीजें, दो चीजें, दो चीजें, ऐसा करके। अब इनमें से अपने को आंसर निकालना है, इनके जीरोस निकालने अपने को आने चाहिए। तो एक एक करके अपन ले रहे हैं। पहला वाला फॉर्मेट हमने लिया पहले वाले क्वेश्चन में, सेकंड और थर्ड में भी पहला ही फॉर्मेट है, इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट फास्ट लेकर के अब उसको कवर करता हूं, फिर आगे के फॉर्मेट्स में अपन और चीजें सीखेंगे, जैसा भी है जो भी है। ठीक है, बढ़े आगे शुरू करते हैं। देखो नेक्स्ट जो अपना फॉर्मेट है, तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, sorry, four s square minus four s plus one. हमें ऐड या सब्ट्रैक्शन से क्या डिमांड है? ऐड या सब्ट्रैक्शन से हमें माइनस फोर आना चाहिए मिडिल टर्म, और मल्टीप्लीकेशन से क्या आना चाहिए? First into last, four into one.
फोर आना चाहिए। तो मल्टीप्लाई करने पर फोर आए, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पर माइनस फोर आए, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर माइनस फोर आए। तो two and two, two into two four होता है, लेकिन टू और टू माइनस फोर नहीं होगा। तो माइनस फोर लेने के लिए तो आप माइनस टू माइनस टू ले लो, माइनस टू माइनस टू मिलकर के माइनस फोर हो जाएंगे, और मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई में माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो काम हो गया अपना, तो बेस्ट हो गया। Four S square minus two S minus two S plus का one, minus two minus two मिलके माइनस फोर हो गया, टेंशन खत्म। अब आपको कुछ नहीं करना, आप सिंपल इन दोनों में से कॉमन ले लो, इन दोनों में से कॉमन ले लो। कॉमन लोगे पहले वाले से, पहले वाले में एक तो टू कॉमन दिख रहा है, एक आपको एस कॉमन दिख रहा है, फोर और टू में से टू कॉमन आ जाएगा, एस और एस स्क्वायर में से एस कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा? फोर में से अगर आपने टू कॉमन ले लिया तो टू बचेगा, एस स्क्वायर में से एस कॉमन ले लिया तो एस बचेगा और माइनस वन। इतने हिस्से का तो ये इस तरह से काम किया अपन ने। इधर, इधर आपने माइनस कॉमन ले लिया, क्यों लिया माइनस कॉमन? हमेशा ये ध्यान रखें कि यहां जो साइन है ना वो साइन ही यहां आएगा, ये फिक्स है। अगर वहां प्लस साइन है तो प्लस ही आएगा कॉमन लेते टाइम, और अगर वहां पर माइनस साइन है तो माइनस ही आएगा कॉमन लेते टाइम। कॉमन लेते टाइम ये चीज ध्यान रखनी है कि यहां जो साइन है वो यहां आएगा। अब और कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? साइन का हिसाब तो ये हो गया। और कुछ कॉमन है टू एस और वन में कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो फिर वन कॉमन है। जिसका कोई नहीं होता उसका खुदा होता है, ऊपर से यूं नहीं करते खुदा होता है, तो वो वन ही है। तो अब यहां पर क्या बचेगा? टू एस और ये वन। अब देखो माइनस अगर आपने कॉमन ले लिया तो अंदर के साइन चेंज हो जाते हैं, तो प्लस की जगह हो जाएगा माइनस और ये वन एज इट इज, कुछ कॉमन नहीं है तो वो तो पूरा एज इट इज आ जाएगा, बस साइन चेंज हुआ है वो भी यहां के कारण। यहां अगर प्लस होता तो वो साइन भी चेंज नहीं होते, सेम ही आ जाता वो, ठीक है। अब आगे क्या करेंगे इसमें, ये हो गया अपने पास two S minus one and two S minus one दोनों बार। अब जीरोस के लिए आप एक बार टू एस माइनस वन को जीरो के इक्वल करोगे, again two S minus one को जीरो के इक्वल करोगे, दोनों सेम ही है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम भी हो सकते हैं। ये two S is equal to one आ गया, S is equal to one by two आ गया, सेम भी आ सकते हैं, इसकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, गलत नहीं है ये, सेम भी आते हैं बहुत बार। ये वन बाई टू आ गया, तो जीरोस क्या हुए इसके, दोनों सेम आ गए जीरोस, जीरोस हो गए one by two and one by two, तो ये हमारा एक हिसाब किताब तो खत्म। अगला पोर्शन हम उस तरफ शुरू करते हैं। अगले पोर्शन में हम लोग क्या करते हैं, सम ऑफ जीरोस निकालोगे आप, सम ऑफ जीरोस भाई वन बाई टू आया, फिर से वन बाई टू आया, वन हो गया सम ऑफ जीरोस तो ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस अगर आप निकालते हो तो वो आता है one by two into one by two one by four. दोनों का प्रोडक्ट ले लिया, वन बाई फोर आ गया। अब वेरिफिकेशन शुरू कर लो, यहां तक का काम हो गया तो अब इसको वेरीफाई करो। वेरिफिकेशन कि हमने जो इतने लंबा चौड़ा मेहनत करके निकाला वो सही भी है कि नहीं है, चेक करते हैं। चेक करने के लिए आपके पास पॉलिनोमियल होना चाहिए, पॉलिनोमियल है अपने पास, ये रहा। क्या है, four S square minus four S plus one. तो इसमें जो कोफिशिएंट्स आएंगे वो क्या क्या आएंगे, कोफिशिएंट्स आएंगे ए की वैल्यू फोर, एस स्क्वायर का कोफिशिएंट एक्स हो, एस हो, टी हो, पी हो, किसी में भी आ जाए वेरिएबल तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, प्रोसीजर सेम है। एक्स की जगह पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था, पिछले वाले में एक्स था, इस वाले में एक्स की जगह क्या है, एस है, कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट वाले में शायद टी हो जाए, देखते हैं क्या है नेक्स्ट वाले में। नेक्स्ट में एक्स ही है, लेकिन किसी किसी में टी भी मिल सकता है, किसी किसी में यू मिल सकता है, पी मिल सकता है, जेड मिल सकता है, वाई मिल सकता है। जो वेरिएबल हो प्रोसीजर सेम रहता है, उसमें टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। ए अपने पास फोर हो गया, बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, एस का कोफिशिएंट माइनस फोर और सी की value constant term plus one. Coefficient हमारे पास हो गया है। अब sum of zeros, sum of zeros हमारे पास आएंगे, वही same formula minus B upon A करना है अपने को। चेक कर लेते हैं। माइनस बी की वैल्यू खुद नेगेटिव है, ए हमारे पास फोर है, तो फोर से फोर तो कट गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, क्या आया आंसर, वन प्लस वन। और ऊपर क्या आ रहा था, वन ही आ रहा था, यहां भी वन ही आ रहा है, टेंशन नहीं है, बिल्कुल सही हो रहा है। Next next product, product of zeros कितना आएगा, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है c upon A, c upon A का मतलब हो गया c की वैल्यू वन, ए की वैल्यू फोर, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस कितना, वन बाई फोर। पहले कितना आया था वन बाई फोर, अभी भी वन बाई फोर, तो वेरीफाई हो गया। इतने सिंपल क्वेश्चन है, मतलब एकदम फिक्स फॉर्मेट, कुछ एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर देखो, जल्दी जल्दी कर लेते हैं इसको। अब यहां पर थोड़ा ध्यान देने वाली बात यह है, अब उन्होंने ज्यादा तो वो बदल नहीं सकते, पहले वाले क्वेश्चन से दूसरे में क्या बदला, वेरिएबल। अब तीसरे अभी सेम पैटर्न का ही क्वेश्चन दे दिया जिसमें तीनों चीजें हैं, एक्स स्क्वायर भी है, एक्स भी है, कांस्टेंट टर्म भी है। तो फिर उन्होंने क्या किया, हेर फेर कर दी, इधर उधर कर दिया। इधर उधर मतलब सेवन एक्स जो बीच में आना चाहिए था उसको इन दोनों को इधर यूं होना चाहिए था, उसने घुमा दिया ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। मिडिल टर्म स्प्लिट करना है, बीच वाले टर्म को ब्रेक करना है, तो वो गलती से थ्री को ब्रेक कर दें, इसलिए ये काम किया है। तो यहां थोड़ा ध्यान देने की बात बस इतनी सी ही है कि ये चीज ऐसे लिखो सबसे पहले six x square minus seven x और माइनस थ्री। अब आप सॉल्व कर लो, नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, कुछ चेंज नहीं करना। और अब आप यहां पर देखो कि आपको ऐड या सब्ट्रैक्शन से क्या चाहिए, माइनस सेवन, और मल्टीप्लीकेशन से क्या चाहिए आपको, सिक्स इंटू माइनस थ्री मतलब माइनस का eighteen, six into minus three, ये दोनों का प्रोडक्ट यहां आता है हमेशा, ठीक है, ये सिंपल रूल है। अच्छा, दो चीजों को मल्टीप्लाई करने पर 18 कब आएगा, nine into two, simple, nine into two eighteen हो जाएगा, और नाइन और टू के कॉम्बिनेशन से सेवन भी बन सकता है ना, माइनस सेवन प्लस सेवन जो बनाना है बना लो, क्या दिक्कत है, नाइन माइनस टू सेवन होता है, माइनस का नाइन प्लस टू ले लोगे तो माइनस सेवन हो जाएगा, तो यहां पर क्या बन जाएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन एक्स प्लस का टू एक्स, तो minus nine plus two minus seven हो गया। ये चीज मैच जरूर करनी है कि माइनस प्लस के जो चक्कर होता है ना, ये जरूर मैच करते हुए चलना है। ऐसा नहीं कि आप नाइन माइनस टू कर दो, बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ गलती करते हैं, इसको थोड़ा ध्यान देना है। ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है क्वेश्चन, ये वेरिफिकेशन का, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सारे के सारे जो अपन कर रहे हैं ये आते हैं एग्जाम में। बढ़ते हैं आगे, इन दोनों में से कॉमन, इन दोनों में से कॉमन कितना आएगा, इन दोनों में से थ्री कॉमन आ रहा है, एक तो सिक्स और नाइन में से थ्री कॉमन आ रहा है, और क्या कॉमन आ रहा है, और एक्स कॉमन है, तो ये बन जाएगा two x, three into two six, और ये एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा three, two x minus three plus में इन दोनों में से क्या कॉमन है, वन, कुछ नहीं है तो वन है, और क्या बच रहा है, ये बच रहा है two x minus three again, again two x minus three, ठीक है, और यहां से बन जाएगा three x plus one, three x plus one और टू एक्स माइनस थ्री, और ये टू एक्स माइनस थ्री, ये तो कॉमन आ गया दोनों में से, अलग कर लिया, टू एक्स माइनस थ्री और एक थ्री एक्स प्लस वन, उल्टा लिख लो सीधा लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कैसे भी लिख लो। एक बार तो थ्री एक्स प्लस वन को जीरो के इक्वल करोगे, एक बार टू एक्स माइनस थ्री को जीरो के इक्वल करोगे, तो यहाँ से थ्री एक्स की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी और एक्स की वैल्यू माइनस का वन बाई थ्री आ गई। ऐसे ही सेम यहाँ से टू एक्स की वैल्यू थ्री के इक्वल हो जाएगी, तो एक्स यहाँ से आ गया थ्री बाई टू के इक्वल। तो ये हमारे पास फाइनली बना। और अब आप लिख दोगे कि जीरोस कौन कौन से आए आपके पास, जीरोस आपके पास आए हैं माइनस का one by three comma three by two, ये दो जीरोस अपने पास हो गए फाइनली, ठीक है, दो जीरोस आ गए। आगे का काम एकदम सेम है जो हमने पिछले दो क्वेश्चंस में किया है। सम ऑफ जीरोस आप निकालोगे, सम ऑफ जीरोस हम लोग निकालेंगे सबसे पहले, उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ जीरोस पे जाएंगे। चलो सम देख लेते हैं पहले। सम का मतलब है माइनस का तो वन बाई थ्री है और प्लस का थ्री बाई टू है, माइनस वन बाई थ्री और प्लस का थ्री बाई टू, एलसीएम लेना पड़ेगा, सिंपल सम नहीं है, एलसीएम ले लो कोई दिक्कत नहीं है। ये आ जाएगा सिक्स एलसीएम और ये बन जाएगा माइनस टू प्लस में three into three nine, basic LCM है, सेवन बाई सिक्स आ रहा है, सिंपल कैलकुलेशन है, ज्यादा कुछ दिखा दिमाग नहीं लगा एक्स्ट्रा।
सो, अब प्रोडक्ट की बात करें तो इसको थोड़ा नीचे ले लेते हैं, यहां से शुरू करते हैं। आप लिखोगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, वो कितना होता है, वो होता है minus one by three into three by two के हिसाब से, थ्री से थ्री तो कट जाएगा, माइनस का हाफ आएगा, जो साइन है वो तो लेना ही पड़ेगा, माइनस का हाफ आएगा। ये हमने नॉर्मल तरीके से निकाल लिया, जो हमने जीरोस निकाले उसके हिसाब से। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन हमें करना है, और वेरिफिकेशन में क्या करना है, सेम वही फॉर्मूला बार बार रिपीट हो रहा है इसलिए थोड़ा सा फास्ट ले रहा हूं मैं। हमारे पास यहां पर पॉलिनोमियल है सिक्स एक्स स्क्वायर, उसको नहीं लेना, नीचे वाले को लेना है। Six x square minus seven x minus three, ये हमारे पास पॉलिनोमियल है। तो कोफिशिएंट्स क्या आएंगे इसके, कोफिशिएंट्स हमारे पास आएंगे a is equal to x square का coefficient, b is equal to x का कोफिशिएंट, और c is equal to constant term, ये आ गया। और अब लास्ट काम, sum of zeros, sum of zeros आप लिखोगे माइनस बी अपॉन ए, और उसके हिसाब से देखते हैं अभी क्या आता है। और नेक्स्ट आप लिखोगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, बहुत सिंपल सा काम है एकदम। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में आप लिखोगे सी अपॉन ए, और उसमें देखते हैं अभी क्या आता है। तो माइनस बी अपॉन ए में साइन ही माइनस है पहले बाहर, तो तो लगाना ही है। बी खुद नेगेटिव है, जो भी है जैसा भी है लिख लो बस। ए प्लस का सिक्स है, माइनस माइनस कट जाएगा, सेवन बाई सिक्स बच जाएगा, और आप नोटिस करोगे कि एकदम सेम आ रहा है। ठीक है, next product of zeros, c upon a, c कितना माइनस थ्री, ए कितना प्लस का सिक्स, थ्री से सिक्स कैंसिल होता है, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये बन गया माइनस का वन बाई टू। ये कितना था माइनस हाफ, ये कितना है माइनस हाफ, खत्म बात। ठीक है, तो ये है भाई हिसाब किताब ओवरऑल। अब हम लोग नए पैटर्न पर स्विच कर जाते हैं आगे, नेक्स्ट पैटर्न। ये मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा, इसमें कुछ विशेष था नहीं, पुराने जैसा ही था, बस एक लाइन यहाँ पर थोड़ा सा हेर फेर करिए। अब नए पैटर्न में ये है कि इधर कांस्टेंट टर्म ही नहीं दे रखा, four u square plus eight u, आगे कुछ नहीं है, लेना देना ही नहीं है आगे कुछ। अब क्या करें उस केस में, क्या करना है, ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। तो अब जब आगे कुछ नहीं दे रखा तो आप एक काम कर सकते हो, ये मतलब बहुत आसान होते हैं ये वाले क्वेश्चंस, इसमें डायरेक्ट कॉमन आ जाता है। एक तो फोर कॉमन दिख रहा है, है फोर कॉमन, फोर और एट में से फोर कॉमन आ रहा है। उसके अलावा you square और यू है तो you common आ रहा है, डायरेक्ट कॉमन लेकर के फैक्टर हो जाते हैं उसके, डायरेक्ट नेक्स्ट लाइन में फैक्टर है ये। फोर तो बाहर आ गया, you square से यू ले लिया तो यू बचा, प्लस में एट से आपने फोर कॉमन ले लिया तो टू बचा, यू से तो पूरा यू बाहर ले लिया तो u plus two, ये जो हमारा आया ये फैक्टराइजेशन हो गया। दो फैक्टर होते हैं, ये इंटू ये, तो वही काम यहां हो रहा है, ये इंटू ये, तो एक फैक्टर तो फोर यू है, इसको आप जीरो के इक्वल करोगे, और एक आपका you plus two है, इसको आप जीरो के इक्वल करोगे, तो यहां से u is equal to zero upon four, that means u is equal to zero हो गया, जीरो अपॉन फोर मतलब जीरो। और यहां से अगर आप देखो तो u is equal to minus two हो गया। तो ये दो फैक्टर्स इजीली मिल गए हमारे को, कौन कौन से, जीरो और माइनस टू। जो भी मिले उसमें बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हमेशा इसी तरह से करना है। अगर आपको कांस्टेंट टर्म नहीं दे रखा तो डायरेक्ट u common आ रहा है, कॉमन आ रहा है तो उसको डायरेक्ट फैक्टर की तरह ट्रीट करो, क्योंकि इस तरफ भी u का एक टर्म आ गया, इस तरफ भी u का एक टर्म है आपके पास, टेंशन ही नहीं है ना कुछ, दोनों तरफ u के टर्म्स हैं तो लोगे आप। और अब आप लिख दो कि भाई जीरोस कौन कौन से आए हैं, जीरोस आपके पास आ गए जीरो एंड माइनस टू, ये हमने निकाला इतना अभी तक को। आगे का प्रोसीजर आप चाहो तो यहां पे ही कर लो, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस करने होते हैं। सम ऑफ जीरोस आप यहां पर लिखोगे जीरो और माइनस टू मिल करके कितने हो जाएंगे, माइनस टू। और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस अगर आपको करना है, product of zeros, zero zero और माइनस टू मिलकर के कितना हो जाएगा, जीरो। प्रोडक्ट कितना आएगा, जीरो। क्लियर? ये हमने आधा काम कर लिया। आधा काम क्या है, वेरिफिकेशन का, वो हम राइट साइड देखते हैं। वेरिफिकेशन कैसे करना है, वेरिफिकेशन देखो, वेरिफिकेशन में क्या करोगे, वेरिफिकेशन में आप सबसे पहले तो ये पॉलिनोमियल लिखो। अब इस पॉलिनोमियल में तीसरा टर्म नहीं है, तो तीसरा टर्म नहीं है तो मैं उसकी जगह प्लस जीरो कर दूं क्या, कर ही सकता हूं ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। कुछ नहीं है तो जीरो लगा दिया, प्लस में जीरो तो हो ही सकता है, हमेशा हो सकता है। ये लगाने से ये फायदा हुआ कि अपने को कोफिशिएंट क्लियरली दिखे, कोफिशिएंट क्लियरली दिखे क्या, ए की वैल्यू कितनी, एक्स यू स्क्वायर का कोफिशिएंट या एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, मतलब जो स्क्वायर है उसका कोफिशिएंट। बी की वैल्यू कितनी, यू का कोफिशिएंट विच इज एट, और सी की value constant term which is zero, जो पहले नहीं दिख रही थी, यहां दिख नहीं रही थी, वहां पर ने दिखा दी, उसके अकॉर्डिंग लिख दिया। नहीं लिखोगे प्लस जीरो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको एक क्लियर होना चाहिए कि कांस्टेंट टर्म जीरो है उसमें, उस केस में अगर कुछ नहीं लिखा है तो ठीक है। अब बस कुछ नहीं बचा, अब तो सम ऑफ जीरोस और product of zeros. Sum of zeros अगर आप निकालने बैठो तो माइनस बी अपॉन ए के अकॉर्डिंग निकल जाएगा, और अगेन प्रोडक्ट ऑफ जीरोस अगर आप निकालने बैठो तो वो सी अपॉन ए के अकॉर्डिंग निकल जाएगा, ठीक है। और ये आपका मिल जाएगा आपको minus eight upon a means four which is equal to minus two. भाई ये कटेगा, ये टू टाइम्स कट रहा है ना, तो माइनस टू आ गया। इधर कितना आया था? माइनस टू। इधर कितना है? Minus two. Verified. C upon a देखते हैं, c upon a means zero upon four, zero upon four which is equal to zero. इधर कितना था? जीरो। इधर कितना है? जीरो। दैट मीन्स वेरीफाइड। ठीक है, सो ये सेकंड पैटर्न था जो हमने किया, इसमें क्या था? थर्ड टर्म नहीं थी, तीसरी वाली चीज नहीं थी। अब एक पैटर्न आएगा जिसमें बीच में नहीं आएगा कुछ, देखते हैं नेक्स्ट ही है क्या वो पैटर्न। हाँ नेक्स्ट ही है, टी स्क्वायर है, बीच वाली टर्म नहीं है, जीरो टी वाली। उसको हमें क्या करना है, उसमें फैक्टराइजेशन कैसे करना है, आपको सबसे पहले ये समझना है कि फैक्टर कैसे करना है उस केस में जब बीच वाली टर्म नहीं है तो। फैक्टर उस केस में नाइन्थ क्लास में जो आइडेंटिटी आपने एक पढ़ी थी उसके अकॉर्डिंग होंगे। X square minus y square आपने पढ़ा था, x plus y into x minus y होता है, तो उसका हेल्प लेंगे अपन यहां पर। कैसे लेंगे ध्यान से देखें। इसको सबसे पहले तो टी स्क्वायर लिख लो, वो तो टी का स्क्वायर है ही, ये तो दिख ही रहा है, ये टी का स्क्वायर ही है। और ये 15 को आप अंडर रूट में 15 करके उसका स्क्वायर लिख सकते हो क्या? हर चीज को ऐसा लिख सकते हैं। जैसे अगर आपके पास 5 है ना, उसको आप लिख सकते हो अंडर रूट 5 का स्क्वायर। अगर आपके पास 7 है ना, उसको आप लिख सकते हो अंडर रूट 7 का स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर से अंडर रूट हट जाता है, कट जाता है। ये भी नाइन्थ में ही सीखा है आपने। तो स्क्वायर से रूट हट जाता है, इसलिए इसको अंडर रूट लगा करके स्क्वायर लिख सकते हैं। ऐसा क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि वो जो फॉर्मेट हम करेंगे ना, x square minus y square, उसमें स्क्वायर चाहिए किसी ना किसी चीज का। तो डायरेक्ट तो स्क्वायर दिख नहीं रहा। अगर ये 16 होता तो हम इसको डायरेक्ट 4 का स्क्वायर लिख देते, लेकिन ये 15 है जो कि परफेक्ट स्क्वायर है नहीं किसी का, तो फिर अपन अंडर रूट 15 का स्क्वायर लिख देंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है, चलता है वो भी। भाई 16 होता, अगर ये टी स्क्वायर माइनस 16 होता तब तो कोई टेंशन ही नहीं थी ना, ये टी का स्क्वायर और ये 4 का स्क्वायर, लेकिन प्रॉब्लम यहां 15 है, तो अंडर रूट 15 का स्क्वायर कर लो ना। 16 को भी तो ऐसे लिख सकते हैं, अंडर रूट 16 का square which is equal to 4 square. Under root 16 4 होता है ना, दिक्कत कहाँ है, एक ही तो बात है। ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, इस तरह से लिख सकते हैं उसको। और ऐसे लिखने के बाद उसके बाद आप आराम से एक फॉर्मूला लगाओ, सिंपल सा फॉर्मूला लगाओ। कौन सा formula? Since x square minus y square होता है x plus y into x minus y, ये फॉर्मूला लगाओ कि x square minus y square होता है x प्लस वाई और x माइनस वाई। ये ठीक है, ये हमारे पास आ रहा है। अब दोनों को इक्वल करो जीरो के, तो t plus under root fifteen equal to zero हो जाएगा, t minus under root fifteen is equal to zero हो जाएगा, और ये t की वैल्यू आ गई माइनस रूट फिफ्टीन और यहाँ t की वैल्यू आ गई प्लस रूट फिफ्टीन, ये और ये, तो दो हमारे पास t की वैल्यू आई। तो फाइनली जीरोस कौन कौन से हो गए हमारे पास, जीरोस हमारे पास आ गए minus root fifteen and plus root fifteen, ये दो जीरोस आ गए। ये काम की चीज मिली अपने को एक तो जीरोस तक कर लिया अपन ने। अब वेरिफिकेशन के लिए पहले आप इनके सम और प्रोडक्ट निकालो, फिर हम वेरिफिकेशन वाला प्रोसेस शुरू करेंगे। तो सबसे पहले, अच्छा ये काम तो रफ का ही है, है ना, ये काम थोड़ा रफ का कर दिया अलग से, कोई इशू नहीं है, बाकी अपन इधर कर रहे हैं फेयर में जो भी कर रहे हैं। तो सबसे पहले काम sum of zeros, sum of zeros, तो माइनस का रूट फिफ्टीन और प्लस के रूट फिफ्टीन को ऐड करोगे तो क्या बनेगा अल्टीमेटली, जीरो, कुछ नहीं बनेगा, कट जाएगा सब कुछ। नेक्स्ट प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में माइनस का रूट फिफ्टीन तो है ही, उसको प्लस के रूट फिफ्टीन के साथ प्रोडक्ट करोगे तो माइनस का फिफ्टीन आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि दो बार रूट है तो कट जाता है। क्यों कट जाता है? क्योंकि root fifteen, root fifteen, root fifteen का स्क्वायर, और रूट फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, कहाँ गया वो, इधर नहीं है, रूट फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, फिफ्टीन ही होता है। तो इसलिए वो रूट से रूट कट जाते हैं, क्योंकि वो रूट और रूट दो बार रूट आ गए तो रूट का स्क्वायर बन जाता है, रूट का स्क्वायर कट जाता है एक्चुअल में। ये है ओरिजिनल रीजन, ठीक है। क्यों कटा ये? क्योंकि रूट फिफ्टीन और रूट फिफ्टीन मिलकर के स्क्वायर और स्क्वायर से रूट कट जाता है। So this is only only क्या हुआ, अरे भाई हाँ यहाँ पर आ गया फिफ्टीन, ये ठीक है। चलो जी बढ़े आगे, अब वेरिफिकेशन शुरू करते हैं। सो वेरिफिकेशन में आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे कि सबसे पहले तो पॉलिनोमियल है हमारे पास टी स्क्वायर, बीच वाली टर्म नहीं है तो उसको बोल दो जीरो टी और फिर माइनस फिफ्टीन। ये काफी ठीक रहता है कि जो टर्म नहीं है ना उसको जीरो लिख दो, उससे कोफिशिएंट ढूंढना आसान हो जाएगा आपके लिए। अब यहां पर आप जीरो नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन जीरो लिखने से यह है कि कोफिशिएंट क्लियरली दिख रहा है भाई, ए की वैल्यू वन है टी स्क्वायर का कोफिशिएंट, और बी की वैल्यू जीरो है टी का कोफिशिएंट, और सी की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है। लिखने से यह फायदा है, नहीं लिख करके भी आपको पता है ये चीज, बहुत प्रैक्टिस है आपकी, अच्छी प्रैक्टिस है, तो मत लिखो, कौन कह रहा है लिखने को, ऐसे भी चलेगा, ठीक है। तो ये तक यहां तक होने के बाद में बाद में बाद में अब आप वही फॉर्मूला लगा दो, सम ऑफ जीरोस वाला। सम ऑफ जीरोस वाला क्या फॉर्मूला था बच्चों, minus b upon a which is equal to, अभी देखते हैं क्या होता है वो, एक प्रोडक्ट ऑफ जीरोस वाला लगा लेते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस वाला which is equal to C upon में ए, वो भी देखते हैं क्या होता है। सो, ऊपर वाले में माइनस बी अपॉन ए में माइनस का जीरो अपॉन ए, ए मतलब वन, जीरो को किसी से भी डिवाइड करो जीरो ही आता है। दूसरी बात, जीरो पे माइनस प्लस का फर्क नहीं पड़ता है, जीरो न्यूट्रल होता है, जीरो ना पॉजिटिव है ना जीरो नेगेटिव है, तो माइनस प्लस हटा दो, कोई टेंशन नहीं लेना। चलो next, C upon A that means minus fifteen, C की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है, ए की वैल्यू वन है, तो ये माइनस का पंद्रह हो जाएगा। चेक कर लो भैया, जो निकाला है सही निकाला है क्या? अरे ये क्या कर दिया, गिच पिच हो गई ज्यादा। चेक कर लो, जीरो जीरो माइनस पंद्रह माइनस पंद्रह, ठीक है, एकदम करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो सो ये फिफ्थ पार्ट था। लास्ट पार्ट फर्स्ट क्वेश्चन का, दो ही क्वेश्चन हैं, फर्स्ट और सेकंड, उसके छह छह पार्ट दे रखे हैं अपने पास, तो टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन हो जाएंगे इस तरह से। ये लास्ट पार्ट है उसका, और इसमें भी फुल दे रखा है, three x square minus x minus four, full वाला, तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करना पड़ेगा। एडिशन या सब्ट्रैक्शन से क्या डिमांड है, माइनस वन, एक्स एक्स का कोएफिशिएंट माइनस वन, कुछ नहीं है तो वन है, वन तो है ही यहां पर। और मल्टीप्लीकेशन से क्या आएगा, ये दोनों three into minus four, three into minus four मतलब माइनस ट्वेल्व आना चाहिए। एडिशन सब्ट्रैक्शन से तो माइनस वन और वैसे minus twelve, four and three, four और थ्री में गैप कितना है, वन का ही है, हो जाएगा एडजस्ट। तो आप यहां पर एडजस्ट करो उसको, क्या बनेगा ये थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस का फोर एक्स प्लस का थ्री एक्स माइनस का फोर, हो गया काम। Minus four plus three minus one होता है। ये साइन जरूर चेक कर लेना जब भी ये माइनस माइनस का चक्कर होता है ना, ये थोड़ा सा ध्यान दे लिया करो। बस आगे का कुछ दिक्कत नहीं है, आगे तो इन दोनों में से कॉमन ले लो, इन दोनों में से कॉमन ले लो। पहले वाले में से कॉमन एक्स आ रहा है और तो कुछ नहीं आ रहा, तो यहाँ पर थ्री एक्स माइनस फोर बचे जाएगा। दूसरे वालों में से वन कॉमन आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा, तो थ्री एक्स माइनस फोर बच जाएगा। यहाँ प्लस था तो यहाँ भी प्लस ही है और अकॉर्डिंगली काम हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे बस ये है कि थ्री एक्स माइनस फोर इधर से कॉमन दिख रहा है, दोनों तरफ है, और एक एक्स प्लस वन दोनों तरफ है, तो ये ले लिया। अब यहाँ पर थ्री एक्स माइनस फोर को जीरो के इक्वल किया, एक्स प्लस वन को जीरो के इक्वल किया, यहाँ से three x is equal to four आ गया, एक्स की वैल्यू फोर बाई थ्री बन गई। एकदम सिंपल कैलकुलेशन। ऐसे सेम काम यहाँ पर, यहाँ एक स्टेप में काम हो रहा है, माइनस वन आ गया, दोनों आ गए तो जीरोस लिख दो, कौन कौन है जीरोस हमारे पास आए हैं इस बार, एक तो फोर बाई थ्री और साथ में दूसरा आया है माइनस वन, ये हमारे पास जीरोस हो गए।
ठीक है, नेक्स्ट जीरोस आने के बाद क्या करते हो आप, sum of zeros, sum of zeros four by three minus one, LCM की आवश्यकता, एलसीएम की तो नीड है ही है, थ्री ले लिया अपन एलसीएम में, क्या बनेगा four minus three which is equal to one by three, ये हमारा सम ऑफ जीरोस है। और नेक्स्ट है product of zeros, product of zeros कितना आएगा, फोर बाई थ्री को प्रोडक्ट कर लो माइनस वन से, फोर बाई थ्री और माइनस वन मिल करके माइनस फोर बाई थ्री बनने वाला है, बस नेगेटिव साइन इधर आ जाएगा, बाकी तो वन से मल्टीप्लाई होने पर तो कुछ होता ही नहीं है। ये दोनों आ गए, वेरिफिकेशन लास्ट बचा हुआ है, देख लो। तो वेरिफिकेशन हम लोग किस तरह से करेंगे, सबसे पहले तो पॉलिनोमियल वो है three x square minus x minus four, systematically लिखना है, x square then x then normal constant c. अब आप कोफिशिएंट निकाल लो, इसमें कोई मुश्किल काम है ही नहीं कोफिशिएंट लिखना तो। ए की वैल्यू प्लस थ्री, बी की वैल्यू माइनस वन, सी की वैल्यू माइनस फोर। यहां से अब वही same sum of zeros, sum of zeros होगा माइनस बी अपॉन में a, and product of zeros, product of zeros होगा c upon a, sorry c upon a, ठीक है। वैल्यू माइनस तो है ही, फॉर्मूला में ही है। बी की वैल्यू माइनस वन, ए की वैल्यू थ्री, तो वन बाई थ्री हो गया है, ठीक है। C upon a means minus four और ए का मतलब है थ्री, तो माइनस फोर अपॉन थ्री हो गया है। तो मैच कर लो, सेम सेम मतलब वेरीफाइड, काम खत्म अपना। तो ये था पहला क्वेश्चन, सब में सेम पैटर्न फॉलो किया है। अब तो मेरे ख्याल से रट गया होगा कि कैसे करना है, अब तो कहीं दिक्कत आनी नहीं चाहिए। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्विच कर जाते हैं और उसका फॉर्मूला और बेसिक इंट्रोडक्शन कॉन्सेप्ट वगैरह हमने लास्ट लेक्चर में सीख लिया था। नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पर पूरी प्लेलिस्ट का लिंक है और वहां से देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and the product of its zeros respectively. पहला वाला क्या है, सम ऑफ जीरोस। ये क्या चीज है, ये सम ऑफ जीरोस है। दूसरा वाला क्या दिया हुआ है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस।
हमें निकालना क्या है? पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ये है क्वेश्चन। और सब में क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालना है। पहला वाला सब में सम दे रखा है, दूसरा वाला सब में प्रोडक्ट दे रखा है, ठीक है। तो आप लिखोगे systematically sum of zeros is equal to this, product of zeros is equal to this. अब आप लिखोगे पॉलिनोमियल का फॉर्मूला, जो मैंने बताया था लास्ट क्लास में। क्या होता है पॉलिनोमियल का फॉर्मूला? पॉलिनोमियल होता है k टाइम्स क्या चीज, x square minus sum of zeros into में x और प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ये हमने फॉर्मूला सीखा है लास्ट लेक्चर में और उसको बस इंप्लीमेंट करना है। के का क्या रोल है वो आपको पता चल जाएगा अपने आप, लास्ट लेक्चर देख लो या फिर इसमें भी अभी पता चल जाएगा के का क्या रोल है, है ना। क्योंकि इनफाइनाइट Polynomials आते हैं, उनमें से कोई एक अपने को बताना है। वैसे तो क्वेश्चन में फाइंड अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, एक ही बताना है केवल। तो के की ऐसी कोई वैल्यू सेट कर लेंगे इजीली, जो इजी मतलब पॉलिनोमियल मिल रहा हो, सिंपलेस्ट फॉर्म में मिल रहा हो, इस तरह की के की कोई एक वैल्यू सेट कर लेंगे। बाकी के की जितनी वैल्यूज आप सेट करोगे उतने Polynomials मिलते चले जाएंगे। तो इनफाइनाइट Polynomials आते हैं आइडियली, लेकिन हमें एक ही बताना है तो हम सिंपलेस्ट फॉर्म वाला बता देंगे, उसमें से मुश्किल वाला नहीं बताएंगे, बस ये बात है। तो कैसे करना है आपको एग्जाम में, बस ये इसी तरह से के लिख करके ही करना है सारा काम। ये एक्स स्क्वायर माइनस, बहुत सारे लोग के नहीं लिखते हैं, एलसीएम लेकर के नीचे वाली चीज को जीरो के इक्वल कर देते हैं, कुछ भी हेर फेर करते हैं, वो सब गलत है, लॉजिकली सब गलत है। सही क्या है, इनफाइनाइट Polynomials ही आएंगे। आप उनमें से एक लेना चाहते हो तो एक ले लो के की किसी भी वैल्यू के लिए, वो भी जरूरी नहीं है पीछे से मैच करे आपके बुक के, क्योंकि इनफाइनाइट आंसर्स हैं, पीछे एक आंसर दे रखा है, तो इसलिए टेंशन नहीं लेना। इनफाइनाइट आंसर सही है के की हर वैल्यू के लिए। अपन हालांकि बुक से मैच करवा देंगे, वो टेंशन मत लो, के की सिंपलेस्ट वैल्यू लेकर के वो बुक से मैच हो जाएगा। कैसे करेंगे देखो ध्यान से। Sum of zeros one by four x, product of zeros minus one, ठीक है। आप एक काम करो, एलसीएम ले लो, थोड़ा सिंप्लीफाई सिंप्लीफिकेशन हो जाएगा ना उससे। अपने को तो एक आंसर देना है, दे देंगे। वैसे तो ये आंसर सही है, ये जो आंसर आया है ये एकदम सही है, इसमें कुछ गलत नहीं है, इतना भी सही है। इसमें भी आप sum of zeros product of zeros का फॉर्मूला लगा करके निकालोगे यही आएगा। लेकिन अब <coughs> फोर आप एलसीएम ले लो, सिंपलेस्ट फॉर्म में देना चाह रहे हैं हम लोग, ये माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक है यहाँ तक। अब आप के की वैल्यू फोर ले लो, let k is equal to four, तो यहाँ पर फोर हो गया, या four k is equal to four ऐसा कर लेना, लेट क्यों कर रहे हैं अपन कोई वैल्यू, एक पर्टिकुलर वैल्यू के लिए ले रहे हैं हम, तो ये आपका पीछे से मैच कर जाएगा आंसर। ये हमने एक पॉलिनोमियल ले लिया, कैसे लिया, हमने कहा कि भाई के की एक इस पर्टिकुलर वैल्यू के लिए for k is equal to 4 ये आंसर आएगा। बाकी के की वैल्यू आप 2 ले लो, 8 ले लो, 12, 10, 15 कुछ और लो, तो के की जो कुछ और वैल्यू लोगे उसके हिसाब से कुछ और आंसर आएगा। ऐसे चलता है। फिलहाल ये आंसर हो गया के की वो वैल्यू ले लेते हैं हम लोग जनरली ताकि वो नीचे से कैंसिल आउट हो जाए, और अगर नीचे कुछ है ही नहीं तो फिर 1 ले लो, तो कुछ कैंसिल की टेंशन नहीं है। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में निकालना टारगेट है अपना, ये बस इतना दिमाग में रखो, बाकी कुछ टेंशन नहीं लेना है ना। और डिटेल में जाना है तो लास्ट लेक्चर देख लो, ये के का क्या चक्कर है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जल्दी से। नेक्स्ट में भी सेम काम, वही पॉलिनोमियल का फॉर्मूला, पॉलिनोमियल का फॉर्मूला बार बार लिखना है अपने को, k times x square minus sum of zeros into में x प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। अब मैं थोड़ा सा फास्ट लिखूंगा क्योंकि सब कुछ सेम ही चलने वाला है। X square minus sum of zeros root two है और इनटू में क्या आ जाएगा एक्स, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस 1/3 है। अब आप एलसीएम ले लो, ज्यादा से ज्यादा इतना ही काम हो सकता है सिंप्लीफिकेशन के लिए। सिंप्लीफिकेशन के लिए एलसीएम लोगे तो यहाँ पर 3 एलसीएम में आ जाएगा, ये बनेगा three x square minus three under root two x और प्लस में 1। के की वैल्यू 3 ले लो, लिखना जरूर है उसको साइड में कि के की वैल्यू 3 ली है हमने। For k is equal to 3, ठीक है, 3 से 3 कट गया, क्या आंसर आ गया फाइनली पॉलिनोमियल ये बन गया, ठीक है। 3 की जगह 6 ले लेते तो भी कट जाता, सिंपलेस्ट ही होता, लेकिन दूसरा पॉलिनोमियल हो जाता। अपने को एक आंसर देना है, दे दिया हमने सिंपलेस्ट, ठीक है। Next, so same polynomial is equal to, polynomial is equal to k times x square minus sum of zeros, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, आप लोग फुल लिखना, शॉर्ट में मत लिखना एग्जाम में, ठीक है। सम ऑफ जीरोस है 0, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है रूट फाइव, और फाइनल हमारा आंसर आ गया k into x square plus under root में 5। ये 0 तो खत्म, सब कुछ ये एज इट इज आ गया। के की वैल्यू आप 1 ले लो, x square plus under root five, k की वैल्यू अगर 1 ले लें तो आंसर क्या बन रहा है finally, x square plus under root five. बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, आसान आसान से क्वेश्चन हैं, आराम से आप लोग कर सकते हो, एकदम सिंपल है। नेक्स्ट आते हैं, सेम वही वन कॉमा वन, मतलब सम ऑफ जीरोस भी वन है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी वन है, तो आपके पास पॉलिनोमियल का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, पॉलिनोमियल का फॉर्मूला हमारे पास बनेगा k times x square minus sum of zeros into x plus में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, और ये कंप्लीट k की वैल्यू यहाँ k रहेगा, एक्स स्क्वायर माइनस सम की वैल्यू वन है वन एक्स, प्रोडक्ट की वैल्यू वन है वन आ गया, तो k into x square plus x plus one, अगर k की वैल्यू वन ले ले तो, क्योंकि नीचे तो कुछ है नहीं, तो सिंपलेस्ट फॉर्म में k की वैल्यू वन ही ले लो ना, k की वैल्यू वन ले ली तो आंसर क्या बन गया, x square plus x plus one. ये हमारा फाइनल आंसर है, एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में पॉलिनोमियल आया है, ठीक है। k की वैल्यू आप टू लेके भी कर दोगे ना, कोई गलत नहीं कर सकता उसको लॉजिकली। चलो one by four, one by four है, minus one by four, one by four है सॉरी, तो वही सेम पॉलिनोमियल तो हमारे पास फिक्स है formula, x square minus sum of zeros into x और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, और बाहर हम लोग के लगाते ही हैं, तो k into x square minus sum of zeros, मतलब इन दोनों को ऐड करना है। अरे sorry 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 sorry, add ही तो दिया है पहला वाला, इनटू में x है और product of zeros one by four है, सम प्रोडक्ट रखा रखा है, दिमाग में नहीं लगाना। क्या लिखोगे, x square plus one by four x plus one by four, simplest form में लाना चाह रहे हैं हम लोग तो एलसीएम ले लेंगे, क्या बन जाएगा four x square plus one x plus one, और k की वैल्यू अगर हम लोग फोर ले लें तो ऑब्वियसली ये कटने वाला है, इसमें तो कोई सोचने की बात है ही नहीं। ये आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा, आप लिख देना और k is equal to four, हमने ऐसा किया, ठीक है। एकदम सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की नीड नहीं है, मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। एक लास्ट बचा हुआ है वो भी देख लेते हैं, सिक्स्थ पार्ट है इसका। देखो सम ऑफ जीरोस तो हमारे को दे रखा है फोर, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस हमारे को दे रखा है वन, तो पॉलिनोमियल का फॉर्मूला सबसे आसान वाला तो सबसे लास्ट में दिया है इन्होंने, बेवकूफा ने, x square minus sum of zeros into x और product of zeros into y, और सॉरी प्रोडक्ट ऑफ जीरो केवल k x square minus sum कितना है फोर, प्रोडक्ट कितना है वन, तो k की वैल्यू अगर आप वन ले लेते हो तो x square minus four x plus one For k is equal to one ऐसा हुआ है, और ये बनेगा finally x square minus four x plus one, ये हमारा फाइनल बन रहा है। ठीक है, बस ये सब था ओवरऑल। आसान आसान से क्वेश्चन है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बाकी फिर भी अगर आपको पूरी एक्सरसाइज में कोई भी डाउट हो, एक बार एग्जाम्पल वाला जरूर देख लेना। एग्जाम्पल वाला अगर आपने देख लिया है वीडियो इससे जस्ट पहले वाला, तो फिर इसमें इतनी दिक्कत आ ही नहीं सकती है, है ना। फिर भी कोई दिक्कत आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दो, आपको उसका जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें अपने क्लासमेट्स के साथ। चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिवीजन एल्गोरिथम के बारे में डिस्कशन करेंगे और उससे रिलेटेड जितने भी एग्जाम्पल्स हैं 2.3 के वो सारे कंप्लीट कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, bye bye.